नमस्कार, Waqt India में आपका स्वागत है और मैं हूं रणदीप खेर। राजनीतिक पार्टियां इस समय जोरों शोरों से आने वाले चुनाव को लेकर चुनाव प्रचार में लगी हुई हैं। हर बार की तरह इस बार भी कई पार्टियां विकास के मुद्दे को अपना एजेंडा बनाए हुए हैं और इसी एजेंडे का राग गाते हुए पार्टियां आपको चुनावी प्रचार में जरूर दिखेंगी। उनकी बड़ी बड़ी बातों से जनता को भी ऐसा लगता है कि इस बार उनके चुने हुए नुमाइंदे उनकी समस्याओं का हल करेंगे, लेकिन हर बार जनता को सरकार की ओर से मायूसी ही मिलती है। देखते ही देखते पांच वर्ष बीत जाते हैं लेकिन जनता की समस्याओं का कोई भी हल नहीं निकलता जिनसे वह वर्षों से जूझ रही होती है। सवा सौ करोड़ आबादी वाले हमारे मुल्क की जनता की हजारों समस्याएं हैं जिनमें से सड़क की समस्या एक बड़ी चिंता का विषय बनी हुई है, क्योंकि कहते हैं ना कि सड़कें हमारे रक्त संचार की प्रणाली के समान हैं। हमारे देश में सड़कों की हालत इतनी दयनीय बनी हुई है कि एक पल में ही न जाने कितनी सड़क दुर्घटनाएं हो जाती हैं जिससे लोग अपने परिवार का सदस्य तक भी खो देते हैं। आए दिन हम भयानक सड़क दुर्घटनाओं की खबरें देखने और सुनने को मिलती हैं जिनका आम जनता पर खासा प्रभाव पड़ता है, लेकिन जनता द्वारा चुने हुए नुमाइंदों पर इन हादसों का कोई असर नहीं होता। बात करें Kashmir के अनंतनाग जिले के अचबल क्षेत्र के गांव रानीपोरा की, जहां की सड़कों की हालत इतनी खस्ता है कि लोगों को कई मुश्किलातों का सामना करना पड़ता है। सड़कों की मरम्मत न होने के कारण जगह-जगह सड़कों में खड्डे बने हुए हैं जिससे लोगों को वहां से गुजरने में काफी परेशानियां उठानी पड़ती हैं। यहां तक कि उन सड़कों से मरीजों को गाड़ी में ले जाने में भी काफी कठिनाइयां आती हैं। Waqt India की टीम ने कुछ लोगों से इस समस्या पर बात की, जिनका कहना है कि इस बारे में उन्होंने कई बार जिला प्रशासन से बात की, लेकिन सड़कों की हालत वैसे की वैसी बनी हुई है और दिनों दिन बद से बदतर होती जा रही है। वहां के निवासियों में सरकार के प्रति काफी रोष है और उनका कहना है कि सरकार लोगों के दिए हुए वोटों से बनती है, परंतु बदले में सरकार का यह दायित्व बनता है कि वह उनकी परेशानियों पर गौर कर उसे हल करें। उनकी मांग है कि सड़क की जल्द से जल्द मरम्मत की जाए ताकि सड़क की इस दुर्दशा से उन्हें निजात मिल पाए।
मैं पेशे से ड्राइवर हूँ और ranipora में यहाँ पर सुमो स्टैंड है पिछले पंद्रह सोलह सालों से, जहाँ जिसमें तकरीबन पचास साठ गाड़ियाँ मुश्तमिल है। मैं आपकी वसातत से अला हुक्काम तक ये पैगाम पहुँचाना चाहता हूँ कि ये जो सी आर एफ ने रोड रखा है गवर्नमेंट ने, पिछली गवर्नमेंट ने, इस पर सुस्त रफ्तारी से काम चल रहा है। आजकल बहुत खड्डे और हुए हैं, सड़क समझो 99% ख़त्म है, जिसकी वजह से आवाम को मुश्किलात है और ड्राइवर लोगों को भी मुश्किलात है, गाड़ियाँ टूटती हैं और हमारे जिस कोई भी सवारी आती है उनको भी तकलीफ होती है, जो सवारी बीमार होती है उसको ज़्यादा से ज़्यादा तकलीफ होती है। इसलिए हम आपकी वसातत से अला हुक्काम तक ये पैगाम पहुँचाना चाहते हैं कि ये जो रोड है इस पर नज़र गुजारिश रख कर और कम से कम वक्त में ये तैयार किया जाए ताकि ड्राइवरों, सवारियों और आवाम को मुश्किल ना हो जाए।
मेहरबानी करके इस रोड की तरफ तवज्जो दीजिए। हम वोट भी डालते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन हम अब फ़ायदा क्या है वोट डालने का, गवर्नमेंट बनाने का? कोई गवर्नमेंट तवज्जो नहीं देता इस रोड की तरफ, या ये आर एंड बी वाले हैं इसकी तरफ तवज्जो नहीं देते। बोलते हैं, हर साल बताते हैं यही क्या हम इसका काम चलाएंगे, काम लगाएंगे, लेकिन करते नहीं, कुछ नहीं करते हैं। खाली आते हैं और ये थोड़ा सा डालते हैं इसमें और जाते हैं, रुपया लेते हैं, रुपया का इसमें अपना ये खर्चा निकालते हैं और कुछ नहीं करते। सड़क ऐसे की वैसी रहती है।
ये तो बात थी एक क्षेत्र की, पर ऐसी ही हालत Jammu Kashmir के कई इलाकों के आम देखने को मिलती है। खैर, चुनाव फिर से आने वाले हैं तो एक बार फिर नेता वोट मांगने आएंगे, पर Waqt India का आम जनता से यही अनुरोध है कि कृपया इस बार जब आप वोट दें तो विकास को ध्यान में रखकर दें, ना कि किसी और आधार पे। अभी के लिए लेते हैं आपसे इजाजत। ताज़ा खबरों के लिए बने रहिए Waqt India के साथ। नमस्कार।